Hey guys welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक प्लेटेड प्लाजो का ट्यूटोरियल। इसके लिए मैंने यहाँ पर ढाई मीटर रेयॉन फैब्रिक लिया है। सबसे पहले इस फैब्रिक को चार लेयर में फोल्ड करके यहाँ पर मैं एक मार्जिन लाइन मार्क करूँगी और यहाँ पे मैं वेस्ट का टेंथ पार्ट मार्क कर दूँगी। यहाँ पर देखिए टोटल लेंथ हम मार्क कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर 12 इंच पर मैं मार्क कर रही हूँ क्रॉच के लिए। इन दोनों लाइंस को हम ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ पर देखिए मैंने एक्सटेंड किया है दो इंच। इस तरह से दो इंच पे मार्क करके कर्व से मैं इसे ज्वाइन कर लूँगी। देखिए जहाँ पे हमने वेस्ट का टेंथ पार्ट मार्क किया था वहाँ से छः इंच आगे हम इसे एक्सटेंड करेंगे हमारे प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच का यहाँ पे सीविंग अलाउंस मैं ऐड करूँगी बेल्ट पर। और उसी तरह से यहाँ पर देखिए जो क्रॉच एरिया है उस पर भी छः इंच हम एक्सटेंड करेंगे, छः इंच आगे हम निशान लगाएँगे एक इस तरह से और यहाँ पर भी डेढ़ इंच का मैं सीविंग अलाउंस दूंगी। इन दोनों मार्क को इस तरह से मैं मिला लूँगी आपस में। और देखिए इस तरह से जैसे हमने यहाँ पर कर्व मिल बनाया था, यहाँ पे भी मैं एक कर्व बना के इसे ज्वाइन कर दूँगी। अब क्रॉच से बॉटम तक हम एक लाइन मार्क कर देंगे इस तरीके से। यहाँ पर मैं बॉटम की लाइन मार्क कर लूँगी और उसके बाद देखिए इनर साइड में मैं इसे थोड़ा कर्व करके और कट कर लूँगी। देखिए कटिंग के बाद हमारी दोनों लेयर्स रेडी हैं। इन दोनों लेयर्स में यहाँ पर देखिए जो फोल्डेड साइड है वहाँ पर मैं एक नॉच लगाऊंगी मार्किंग के लिए। मार्किंग के बाद हम इस तरह से दो लेयर्स को पकड़ेंगे और इस तरह से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ जहाँ कर्व है उन दोनों साइड को मैं स्टिच कर दूंगी इस तरीके से। स्टिच करने के बाद देखिए जो नॉच हमने लगाए थे उन दोनों को इस तरह पकड़ेंगे दोनों लेयर में और इन्हें ओपन कर देंगे। इस तरह से ओपन करने के बाद ये जो लेग है इन्हें हम स्टिच करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने जो कर्व पे सिलाई लगाई है इसे हम आपस में मिलाएंगे और उसके बाद इस फैब्रिक को एडजस्ट करेंगे लेग के फैब्रिक को और इसे स्टिच कर लेंगे। लेग को स्टिच करने के बाद बारी आती है हमारे प्लेट्स की। तो यहाँ पर देखिए स्टिच के दोनों साइड पर मैं यहाँ पर प्लेट्स बनाऊंगी, आगे की साइड पर, पीछे के साइड पर हम नहीं बनाएंगे प्लेट्स। तो प्लेट्स के लिए देखिए यहाँ पर ये स्टिच के एक साइड पर मैं तीन तीन इंच पे मार्क कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं चार मार्क लगाऊंगी, तीन इंच पे, छः इंच पे, नौ इंच पे और बारह इंच पे। बेसिकली तीन तीन इंच के गैप पे हमें चार मार्क सिलाई के एक साइड पे लगाना है और उसी तरीके से चार मार्क सिलाई के दूसरी साइड पर लगाना है। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी मैं तीन तीन इंच के गैप पे चार मार्क में लगा लेती हूँ। देखिए फोल्डिंग के लिए ये जो दो मार्क है पहले के, इसे मैं इसे बाहर की साइड पे फोल्ड कर रही हूँ और जो बाहर साइड के बाद दो मार्क हैं उन्हें मैं अंदर के साइड पे फोल्ड करूँगी। इस तरह से देखिए मैंने इसे बाहर के साइड पे फोल्ड किया है और ये जो दो मार्क है बाकी इन्हें मैं अंदर के साइड पे फोल्ड करूँगी इस तरीके से। इसी तरह से हम इस साइड पर भी जो दो मार्क हैं उन्हें बाहर के साइड पे फोल्ड करेंगे इस तरह और जो बाकी के बाहर मार्क हैं दो उन्हें अंदर के साइड फोल्ड करेंगे।
इस तरीके से फोल्ड करके इसे स्टिच कर देंगे ऊपर साइड से। इस तरह से मैंने स्टिच किया। ये देखिए दो मार्क जो हैं, इन्हें मैं अंदर के साइड फोल्ड करूँगी इस तरीके से और इसे स्टिच कर देंगे हम। इन्हें स्टिच करने के बाद हम जो प्लेट्स बनेंगी उन पर भी यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले उन्हें इस तरह से अंदर के साइड दोनों साइड से एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर मैं पिन लगा दूँगी। पिन लगाने के बाद यहाँ पर हम इस पर एक सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने सिलाई लगा ली है दोनों साइड पर। इसके बाद हम इसका बेल्ट रेडी कर लेंगे। यहाँ पर देखिए जो दो नॉच मैंने लगाए थे वहाँ तक के लिए मैंने एक कपड़ा यहाँ पे कट किया है और यहाँ पर मैं अटैच करूँगी फ्रंट साइड में इस तरह से एक बकरम की पट्टी दो इंच की और पीछे साइड में मैं अटैच करूँगी इलास्टिक। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से जो कपड़ा है इसे मैंने ओपन करके और बीच में बकरम रख के इसे स्टिच कर दूँगी। और यहाँ पर देखिए जो दूसरा पार्ट है इसे स्टिच करके इसमें इलास्टिक इंसर्ट कर लूँगी। देखिए यहाँ पर मैंने इसमें इलास्टिक इंसर्ट कर लिए। इलास्टिक इंसर्ट करने के बाद दोनों पार्ट्स को मैं इस तरह से जॉइन कर दूँगी, स्टिच कर दूँगी आपस में। और स्टिच करने के बाद अब इसे मैं अटैच करूँगी हमारे प्लाजो पे। यहाँ पर नॉच को हम ढूंढेंगे और वहाँ पर हम अटैच करेंगे बकरम वाला पार्ट फ्रंट साइड में।
प्लाजो का फाइनल लुक कुछ इस तरह से रहेगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching.